अरों जेटेनी गेर हाजरी मा नाणा मंद्री रूपर संभाड़े दवेला पियूज गोले संसत मां मूधी सरकार नों अंतिम बजट रजू करी नाया चे अमें कमर तोड मोंगभारी नीच कमर तोड़ी नाखी बेंकिंग सिस्ट्रम मां जड़पी सुधारा थाया लेड़दारों पासे थी त्रोण लाग करोड पाचा मेड़वा मा आवया आरी आरे थी रियल एस्टेस्ट मां पारदर्शक तावी अमें जी एस्टी द्वारा करांतिकारी सुधारा करया आश्रे छ लाग गाम खुला मां सवच करिया थी मुक्त थाया सरकारे अनेग नवी योजना उशरू करी स्वच भारत अभ्यान जन भागी दारी थी रास्त्रे अभ्यान बन्यू सवने अनाज मडे एस उनिश्टित करियू अमारी सरकार मा विदेशी रोकान वध्यू गरी बोमा टे 10 टका आर्थी कना मत लागू करियू संसा धनों उपर सौथी पहलो अधिकार गरी बोनों छे पीए मावास योजना ही ठड़ 1.53 करोड घर बनावा माव्या सवभागे योजना माँ दरेक घर ने मफत कनेक्षन 2004 थी अत्यार सुधी चवद AIIMS नी जाहरात आयोशिमान भारत मां 50 करोड लोको जुडाया आयोशिमान भारत योजना अंतरकाज 10 लाख लोको नी सारवार करवा मावी मनरेगा माटे 7,000 करोड रुपया ग्राम सडक योजना माटे 9,000 करोड रुपया पाक नी MCB वधारी ने डोड गणी करी 6 करोड मफद LPG कनेक्शन अपाया संपून वरश मा 8 करोड गेस कनेक्शन थाई जश असंगठी दिक शेत्रना मजूरों ने 3,000 रुपया पैंचन E.P.FO नी वीमा रकम 6,000 करवा मावी श्रमीक ना मृत्यू पर 6,000 नू वडतर सरकारे NPA उची करवाना प्रयास करया गरिबोना अनाज माटे 1.7 लाग करोण नी फाण अवनी देशनी संपती लूटना रा ओपर लगाम कसी नाना खेड़ुतोंने वार्शिक 6,000 रुपया नी मदद 15,000 रुपया सलरी वाडा मजूरोंने पैंचन साइट वरशनी उमर 12,000 रुपया पैंचन उड़ान योजना नी सामाने नागरी को माटे पन हवायात्रा शरण बनी छिल्ला पांच वरशमा हवायात्रेओनी संख्या बम्णी थै देशमा दरोज 27 किलोमेटर हाइवे नो निर्मार पहली वक्षत रक्षा बजेट 3 लाग करोड थी वधारे वन रेंक वन पैंचन अंतरकर 35,000 करोड रुपया नो खर्च तमाम मानव रहित फाटक खत भारतमा सवती वधारे मोबाईल वपराश करता हो रिटन फाइल करना रा लोकों नी संख्या वदी 6.85 करोड लोको ए रिटन भर्यू गया वर्षे 99.54 रिटन सिक्वार मामा व्या अवे रिटन ने इलेक्ट्रोनिक तपास थशे 24 लाग मा आईटी रिटन नी प्रक्रिया थशे आधार ना कारणे वचेटियाओनी भूमी का खतम थै बार लाग करोड नो टेक्स जमात हयो जी एस्टी ना कारणे राजो ना परस परना वैपार मा सरड़ता पांच लाग सुधियावक मा इंकम टेक्स नहीं एनेस गुजरादनी टीम भाजव कॉंगोईसना नेता अने लोगों बचे जाए आज रोज जाहर थैल बजेट ना मनतव या जाने हादा कि इतना एकडम साउंड सिस्टेम करके GST को लाया गया था तो इंशुर्ट ठीके अभी देश में है तो उसको स्विकार करते है और आशा रखते है कि आगे उसमें कोई दिक्कते ना आए कांवरे जो क मुटने करने वाले जो कारख हाने सब है हुए सब के उन्डर दिक्कत यह दी वगार्ट के मद лिए जोपट। शोटे से छोटे कारख हाने वाले उनके न क कारख ने बं दो रहे और उनके वज़े से छोटे-छोटे जो जो मजदूलोग जो गाउंसे जो एंड़ाबाद शिटी में हर जगह से आ रहे हैं उन लोग को काम और रोजगार नहीं मिल रहा है। के वज़े से येस की अर्ण बंडी के खादन आज के युवाओ को नोकरी नहीं मिल रही है और हर जगर पे कहीं भी देखो तो कोई भी पड़ा लिखा लड़का उसको पूछवार क्या कर दे हो तो बोले वेकंसी नहीं नहीं मिल ले जिस तरीके से आज जो ये चालू सरकार है उन्होंने बोला था युवाओ को के नोकरी हम आपको देंगे दो करोड रोजगार मिलेंगे उसके सापने हिसाब ते कोई रोजगार मिली नहीं रहा है मेरे बाजु में कोटर्व है वहाँ पे बहुत सारे करमचारी लोगे जो जाडू सरकारी में मारतें उन लोगों पूछो के भाई नोकरी कैसी है सरकारी में ये जो जो जालू बादू मारते तो वो बूलते कि हमको बारवी या पास चाहिए तो इसके लिए मैं मानता हूँ इसमें कोई पढ़ाई की बात नहीं है, जो जाड़ो नोकरी करने वाले लोगों है, तो GSTO, नोटबंदी और ये सब के इसाब से बियरोधकार तो ज्यादा बड़ी रहा है, जो अज बज़ेट रजी हुआ है, क्या काओ को इस बज़ेट की ब जो दो करोड साल में रोजगार देने का वादा किया था, युवाओ से, आज आप रोजगार देनी पाए, उल्टा GSTO, नोटबंदी से रोजगार युवाओ से चिन लिया रहा है, आज हर युवा सरकार से सवाल कुछ रहा है, ये एक लुभाने के लिए लोगों को जासे म लाने के लिए बजट रहु किया गया है, मैं नहीं मानता हूँ कि इसका सही से इंप्लिमेंट भी होगाएगा, और आने वाले समय में तीन महने बाद सरकार बदलने वाली है, नहीं सरकार आने वाली है, जो युवाओं को नया रोजगार के अफसर देने वाली है, पिसानों मुद्दा है शिक्षा का शिक्षा का तो व्यापारी करन हो रहा है, सरकार को ध्यान देना चाहिए कि व्यापारी करन नहीं हो और जितनी फीश को फोड़ा कम करें हर जगह बहुत ज़्यादा थीश है, हर जगह फीश जयादा है, उसका पूरा-पूरा व्यापारी करन हो र जैश प्रजापती साथ एस सुमीच चोहाण अनेस गुजरात नियूज अमदावाद